कोरोना वायरस से मच रहे आतंक के भारत में पसरने और नफरत फैलाने वालों, गोली मारने वालों का नारा लगाने वालों को वाई सिक्योरिटी देने और अमन भाईचारे के लिए लगातार संघर्षरत एक्टिविस्टों पर गाज गिराने, उनके खिलाफ मामला बनाने के दौर में हम न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम खोज खबर में आप सबका स्वागत करते हैं। ह्यूमन राइट डिफेंडर्स यानी मानवाधिकारों के लिए आवाज़ उठाने वालों पर हमला नया तो नहीं है, लेकिन उसका स्केल लगातार बढ़ता जा रहा है। दक्षिणपंथी विचारकों, हिंदू फासिस्ट राष्ट्र को स्थापित करने पर उतारू भीड़ के निशाने पर वे लंबे समय से रहे हैं और इधर उनका हमला और तेज हुआ है। उधर न्यायपालिका ने भी बेहद प्रतिकूल रुख अख्तियार किया है इन लोगों के प्रति। हाल ही की नज़ीर है, हाल ही का एग्जाम्पल है पीस एक्टिविस्ट और दिल्ली में मचे कत्लेआम और हिंसा के दौर में राहत और अमन के लिए बेहद सक्रिय हर्ष मंदर पर सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी। इसे ध्यान से देखने की ज़रूरत है। उन्होंने देश की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया था दिल्ली में हिंसा फैलाने वालों, हिंसात्मक भाषण देने वाले भाजपा नेता कपिल मिश्रा, प्रवेश वर्मा आदि पर कार्रवाई के लिए। अदालत में Delhi Police ने बेहद शातिराना ढंग से हर्ष मंदर के एक भाषण का ट्रांसक्रिप्ट पेश किया। देखिए किस तरह से अदालत को मैनिपुलेट करने की, गलत ढंग की जानकारी देने की कोशिश होती है। और इस ट्रांसक्रिप्ट के जरिए Delhi Police ने कोशिश की ये स्थापित करने की कि हर्ष मंदर अदालत का सम्मान नहीं करते, वे भीड़ के न्याय की बात करते हैं और लिहाजा उनकी याचिका पर सुनवाई करने के बजाय उनके ही खिलाफ केस दर्ज होना चाहिए। Delhi Police हर्ष मंदर के भाषण को तोड़ मरोड़ कर पेश करती है और उसे ही सुप्रीम कोर्ट में उनके खिलाफ एक एविडेंस के तौर पर पेश करने की कोशिश करती है। आप देखेंगे कि किस तरह से इस वीडियो में छेड़छाड़ की गई है, किस तरह से इसे क्लिप किया गया है, जिसके बारे में ऑल्ट news ने एक बाद में जारी किया, हर्ष मंदर की टीम ने पूरा भाषण जारी किया, जो ये अपने आप में स्थापित करने के लिए पर्याप्त है कि कहीं से भी भीड़ के न्याय या अदालत के खिलाफ कोई ऐलान या कोई फरमान हर्ष मंदर अपने भाषण में जो जामिया गेट पर दिया गया उस पर नहीं सुनाते हैं। लेकिन दिक्कत यह है कि कोर्ट और ख़ास तौर से सुप्रीम कोर्ट जो भी कुछ Delhi Police कहती है उसे मान लेती है और वहां पर यह सफाई देने का जिम्मा हर्ष मंदर और हर्ष मंदर को जो रिप्रेजेंट करने वाले वकील हैं उनके ऊपर डाल दिया जाता है कि तुरंत और तुरंत सफाई दी जाए। पूरा मामला हाई कोर्ट के पास वापस चला जाता है, जिसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। आपको भी पता है कि दिल्ली हाई कोर्ट ने जब कपिल मिश्रा पे एफआईआर की बात की थी, जिस वकील ने उस मामले में सुनवाई की थी, जिस जज ने सुनवाई की थी, जस्टिस मुरलीधरन, जस्टिस मुरलीधरन का रातों रात तबादला कर दिया गया और उस पर काफी हंगामा उस समय हुआ था, लेकिन सरकार अपने रवैये से टसर मस नहीं हुई। लेकिन इस बार जिस तरह से हर्ष मंदर को निशाने पे लिया गया, शायद अंग्रेजी में इसे ही कहते हैं शूटिंग द मैसेंजर, यानी जो न्याय की बात करे, जो सवाल उठाए, जो आप तक पहुंचे, एक संदेश लेकर आए, उसे ही निशाने पर ले लेना। uttar pradesh से लगातार बहुत परेशान करने वाली खबरों के आने का सिलसिला बना हुआ है। इस बार जो खबर हम आपके साथ साझा कर रहे हैं वह लखीमपुर खीरी के मोहम्मदी जिला के सामुदायिक केंद्र से आई है। यहाँ एक दलित समुदाय, दलित में भी धानुक समाज की महिला सावित्री देवी, जिनकी डिलीवरी होने वाली थी, वह इस केंद्र तक आती हैं। इस केंद्र में उन्हें जगह नहीं मिलती है, ना बेड मिलता है, ना ही कोई डॉक्टर देखने आता है, और जैसे कि खबरें आ रही हैं उन्हें बाहर निकाल दिया जाता है। वहीं अस्पताल के बाहर मैदान में सड़क पर वे बच्चे को जन्म देती हैं। दिल दहलाने वाली यह फोटो आपको भी अंदर तक परेशान करेगी, जिसे खींचकर दुनिया के सामने लाने का साहस किया दैनिक अखबार जन एक्सप्रेस के पत्रकार सदाकत मंसूरी ने। उनसे हमने बातचीत की। आप भी ये देखें फोटो अगर आपके पास हिम्मत है, लेकिन मैं चाहती हूं कि ये फोटो दिखाई जाए। सड़क पर बच्चा पड़ा हुआ है जो अभी-अभी पैदा हुआ है, खून से लथपथ, बेसुध मां है, बगल में बिखरा खून है और प्रसव कराने के लिए जो मदद करने वाली औरतें हैं वे बगल में बैठी हुई हैं, उस औरत का हाथ थामे हुए। यह तस्वीर कलेजा चीर जाती है और शायद योगी आदित्यनाथ के uttar pradesh की प्रतिनिधि तस्वीर है, जो चीख चीख कर उनके द्वारा, उनकी सरकार द्वारा अखबारों में जो विकास का बड़ा बड़ा ढोल पीटने वाले विज्ञापन हैं उन्हें बेनकाब करती है और उनसे सवाल मांगती है। यहीं पर हम आपको यह भी दिखाना चाहेंगे कि जब यह खबर बाहर आई जब सोशल मीडिया में यह वायरल हुई, कुछ अखबारों में यह खबर छपी, तो किस तरह से भाजपा के जो विधायक हैं लोकेंद्र प्रताप सिंह, वे यहाँ पहुँचते हैं और बाकायदा पत्रकारों को धमकी देते हैं और कहते हैं कि उनके खिलाफ ही मुकदमा दर्ज होना चाहिए। देखिए यह वीडियो, यहाँ पर भी शूटिंग द मैसेंजर यानी जो खबर और सच सामने ला रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करने का पूरा का पूरा इंतजाम कर रखा है।
अभी मैं यहाँ आया, अस्पताल से जानकारी की है। वो अचानक महिला को प्रसव यहीं सड़क पे ही हो गया। वो परिस्थित जन्य था। डॉक्टर वगैरह सब भाग करके आए, उठा करके ले गए। जच्चा बच्चा दोनों पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं। लेकिन जिन लोगों ने वीडियो बनाया है, जिन लोगों ने फ़ोटो बनाई है, उन्होंने भारतीय संस्कृति को शर्मसार किया है। या उनके विरुद्ध भी कार्रवाई सुनिश्चित होनी चाहिए।
हमने जब इन पत्रकारों से बातचीत की जिन्होंने इस सच को उजागर किया, उन्होंने कहा कि बहुत मुश्किल का दौर है, वे उस इलाके में वापस नहीं जा पा रहे क्योंकि कभी भी उन पर हमला हो सकता है। सिर्फ इतना ही नहीं, मैं यहाँ आपसे यह भी साझा करना चाहूंगी कि uttar pradesh की राजधानी लखनऊ में, लखनऊ के घंटाघर में जो प्रदर्शन चल रहा है महिलाओं का, महीनों हो गए वहां पे लोगों को बैठे हुए, उस प्रदर्शन पर भी पुलिस रातों रात पहुंचती है, एक और दो बजे पहुंचती है, लाठियां बरसाती है और भद्दी भद्दी गालियां उन महिलाओं को देती है जो महिलाएं नागरिकता संशोधन कानून, NRC और एनपीआर के खिलाफ लोकतांत्रिक ढंग से, शांतिपूर्ण ढंग से प्रदर्शन कर रही हैं। हाल बहुत तेजी से खराब होते नजर आ रहे हैं। देश की राजधानी दिल्ली बुरी तरह से झुलसी हुई है और उसके दोषियों को पकड़ना तो बहुत दूर, पीड़ितों पे भी मलहम लगाने के लिए सरकारें तैयार नहीं हैं। अभी तक जो पूरी प्रक्रिया चल रही है उससे ऐसा लगता है कि बहुत ही धीमे-धीमे सरकारों का मानना है कि लोग अपने आप ही किसी तरह से एडजस्ट हो जाएं। केंद्र की सरकार तो इस पर संसद में चर्चा करने तक को तैयार नहीं है। बहुत ही शर्मनाक ढंग से देश की संसद में सरकार ने कहा कि होली से पहले, ध्यान दीजिए, उन्हें होली की चिंता है। इस देश की राजधानी में 50 के करीब लोग मर चुके हैं और अनगिनतों के बारे में गायब होने की खबरें हमारे पास हैं, लेकिन देश की संसद में सरकार कहती है कि होली से पहले इस पे चर्चा करना मुमकिन नहीं है। संसद में मोदी सरकार का रवैया देख के तो लगता ही नहीं है कि संसद उसी दिल्ली में है जहां उसकी नाक के नीचे इस देश के 50 से अधिक नागरिकों की दिन दहाड़े नफरत को औजार बना के हत्या कर दी गई थी। कोरोना वायरस की वजह से सरकार ने होली उत्सव को कैंसिल किया।
प्रधानमंत्री से लेकर गृह मंत्री तमाम लोग इसको लेकर चिंतित हैं। गृह मंत्री ने ट्वीट भी किया, लेकिन उन्हें इस बात पे चिंता नहीं है कि इतनी बड़ी संख्या में भारतीय नागरिक मारे जा रहे हैं और उस पे उन्हें शोक व्यक्त करना चाहिए। हमने तमाम प्रभावित इलाकों में जाकर देखा, जले हुए मकानों से अपनी जिंदगी को बटोरने की कोशिश कर रहे हैं लोग। वे अपने घर वापस आने को आतुर हैं। वे चाहते हैं कि बहुत मुश्किलों से जो उन्होंने घर बनाया है, जिससे वह बेपनाह मोहब्बत करते हैं, ठीक उसी तरह से जैसे वे अपने देश से करते हैं, वहां वापस वे जा पाएं। इस तरह का माहौल बने जहां पर उन्हें वापस का एक, जाने का एक रास्ता मिल सके। लेकिन अभी तक जो सिस्टम है और वहां पे बहुत सी जगहों से जो खबरें हैं, उससे ऐसा लगता है कि उन्हें वहां से बेदखल करने के लिए एक रणनीति बन गई है। आइए सुनते हैं उनका दुख और जानते हैं कितना तड़प रहे हैं वे वापस अपना घर जाने के लिए। आपका नाम क्या है, उम्र क्या है और शिव विहार में आप कब से रह रहे हैं?
मेरा नाम नज़र मोहम्मद है और कल मैं चवालीस साल का हुआ हूँ और शिव विहार में मैं जनवरी 2014 से रह रहा हूँ।
हम्म हम्म।
और क्या पूछा था आपने?
आ, पेशा क्या है आपका?
मैं दिल्ली सरकार के स्कूल में सरकारी टीचर हूँ।
अच्छा, आप पढ़ाते हैं।
जी, मैं पढ़ाता हूँ।
आ, कौन सा स्कूल है?
ये मंडोली एक जगह है दिल्ली के अंदर, आ, मंडोली के स्कूल में मैं टीचर हूँ।
जी, टीचर हैं। कब से पढ़ा रहे हैं वहाँ पर?
जी, मुझे दस साल हो गए जी। मैं दो सत्रह दिसंबर दो हज़ार सत्रह से,
कर रहे हैं आप?
सॉरी बारह दिसंबर 2017 से पढ़ा रहा हूँ दिल्ली सरकार में।
अच्छा अच्छा। कितने आपके बच्चे हैं परिवार में? कौन?
मेरे तीन बेटे हैं। बड़ा बेटा बारह साल का है जिसका नाम मोहम्मद शाद है। अब मंझला बेटा मोहम्मद रिजवान तकरीबन दस साल का है। सबसे छोटा बेटा दस साल उस दो दो साल का, दो साल छोटा है उससे, वो उसका नाम लुकमान है।
जी, आपने, आप वापस यहाँ आए, अभी लोग बता रहे हैं कि शिव विहार में वापस आने में बहुत डर है।
जी हाँ, असल में जब गली में हम देखते हैं, एक तो लाइट नहीं है, मेरा मकान पूरी तरह से जला हुआ है, मेरी गली के सामने गाड़ियाँ जली हुई हैं, मेरे जो परम मित्र हैं बचपन उनके जो मित्र हैं, मेरे बराबर वाला जो मकान है वो खंडर है। अब ऐसी हालत में जब गली के अंदर गाड़ियाँ जली हुई हैं और लाइट नहीं है, गली में मलबा पड़ा हुआ है, घर के अंदर आग लगी हुई है, तो क्या एक सामान्य व्यक्ति डरेगा नहीं? डर तो नेचुरल है।
नाम सलमा है मेरा, मैं शिव बिहार से रहने वाली हूँ। और बच्चे देख के मैं भगा के तुरंत लिया, मैं कोई सामान तक नहीं लाई। आग ही जल रही थी, नंगे पैर ऐसे ही बच्चे उठा के मैं चली आई। ठीक।
कितने बच्चे हैं आपके?
मेरे तीन है, दो बेटी एक बेटा।
छोटे हैं?
जी, एक जी मेरा छोटा है, दो लड़की मेरी छोटी, एक दस साल की एक पाँच साल की है। ये नहीं, मेरा अपना खुद का मकान था मैडम जी।
किराए पे रहते थे आप? हस्बैंड क्या करते हैं आपके?
मेरे रिक्शा चलाते हैं जी मैडम।
रिक्शा चलाते हैं। कभी इस तरह का देखा आपने पहले?
कभी नहीं मैडम जी, मैंने कभी नहीं देखा है।
मायका कहाँ का है आपका? मायका कहाँ का है?
मेका तो मेरा खजूरी का मैडम जी।
अच्छा, वहाँ का है।
जी।
तो कभी ऐसा लगा कुछ एक दो दिन पहले कभी लगा कि ऐसा हो सकता है?
कभी नहीं मैडम लगा था, कभी नहीं, जो ऐसा कभी लगा ही नहीं है, आराम से रह रहे थे सब लोग।
नहीं, हिंदू आपस में बीच में नफरत हो कुछ?
नहीं नहीं नहीं, सो किसी से नफरत नहीं थी मैडम जी।
हाँ, नहीं कुछ नारे वारे लग रहे हो कुछ ऐसा था?
हाँ, नारे लग रहे थे, श्री राम के लग रहे थे।
हम्म।
वहाँ पे हिंदू लोग निरे आए बाहर से लोग, श्री राम के नारे लगा रहे थे, जय कह आज़ादी चाहिए।
बोल रहे थे तुम्हें आज़ादी चाहिए, लो हम देंगे तुम्हें आज़ादी, ऐसे बोलते लोग।
क्या बोल रहे थे?
आज़ादी चाहिए, जय श्री राम जय श्री राम, ऐसे वहाँ पर चिल्ला रहे थे मस्जिद गलियों में, रोडों पे। हाँ, जानते नहीं जिसे हम, हमें पता नहीं कौन है।
रोडों पे मैडम जी, मैं तो बच्चे लगे दबाई कमरे में बैठी थी चुपचाप, बच्चे रो नहीं रहे थे।
हम्म?
बच्चों को मैं तो लेके बैठी थी कमरे में। सही मैडम, हम बच्चों को क्या करूं, बच्चे मेरे इतनी तेज रो रहे थे, बच्चे कह रहे अम्मी जी क्या हो गया, मैंने कहा बेटा जी यहीं आ गए थे मेरे हस्बैंड।
हम्म हम्म। हस्बैंड भी आपके यहीं आ गए?
मेरा पेपर था मार्च में, तो वही उसी की तैयारी कर रही थी पेपर की।
किस चीज़ का पेपर?
अटैक का, अटैक का, उर्दू अटैकमिट।
हम्म? अच्छा, उर्दू एकेडमी का पढ़ रही हैं आप?
जी। जी।
तो जाती हैं या घर से पढ़ाई कर रही हैं?
जी नहीं, मैं घर से जाती थी पढ़ने के लिए, मदरसे में। पाँच साल का कोर्स था मेरा।
अच्छा, तो अभी कितने साल हो गए थे आपको?
जी। मेरे को हो गए थे पाँच पाँच महीने हो गए थे अभी।
पाँच महीने हो गए थे।
जी।
पहले साल का एग्ज़ाम है?
जी।
तो अभी क्या लगता है एग्ज़ाम देंगी आप?
कुछ कह नहीं सकते, अगर हालात सही हुए तो ज़रूर देंगे।
पढ़ना अच्छा लगता है आपको?
जी।
थोड़ा दिखाएंगे क्या लिख रही हैं आप?
जी, उर्दू लिख रहे हैं।
जी जी जी, क्या लिखा है?
बेटी है, बेटा है, यही बात है, तब नहीं है, पना है, अनबन नहीं है।
चलते चलते उन लोगों से दो बातें जो होली की तैयारी को लेकर इसलिए परेशान हैं कि कोरोना वायरस की वजह से उनकी तैयारी में रंग में भंग पड़ गया। एक खबर जो अमेरिका से आई है, अमेरिका के 21 विश्वविद्यालयों के छात्रों ने होली को इस बार होली अगेंस्ट हिंदुत्व, हिंदुत्व के खिलाफ होली मनाने की घोषणा की है। ये छात्र सीधे-सीधे कह रहे हैं, इन्होंने अपना बयान भी जारी किया है जिसे आप देखेंगे, कि वे दिल्ली में नफरत के हाथों इतनी मौतों से बेहद दुखी हैं और व्यथित हैं। वे इस बात से बहुत परेशान हैं कि उनका प्यारा देश नफरत की राजनीति में झुलस रहा है। ये जो विश्वविद्यालय हैं इनकी लिस्ट आप देखेंगे, इन विश्वविद्यालयों में बहुत अहम यूनिवर्सिटियां शामिल हैं। इनमें से येल यूनिवर्सिटी है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है, प्रिंसटन यूनिवर्सिटी है, ब्राउन यूनिवर्सिटी है, अ, पेंसिल्वेनिया की यूनिवर्सिटी है, अ, कोलंबिया यूनिवर्सिटी है, शिकागो, अ, इस तरह की लंबी लिस्ट है। मैं खाली आपको बताना चाहूँगी कि इन छात्रों ने फैसला किया है कि होली के दिन वे काला कपड़ा पहनेंगे और सिर्फ प्रतिरोध के रूप में सफ़ेद रंग लगाएंगे, यानी अगर हमारे दिल में इंसानियत है, अगर हम चाहते हैं कि बाकी जगहों पे जो मातम है उसके साथ हम खुद को खड़ा कर पाएं, रास्ते हम खोज सकते हैं, रास्ते लोग खोज रहे हैं। शुक्रिया।